Prem Bachan है ऐसी बोली, जैसे हो कोई मीठी गोली।
ये कहानी है एक ऐसे क्षेत्र की जहां ठाकुर वीरभान सिंह का राज चलता है। ठाकुर साहब इस क्षेत्र के पिछले पच्चीस वर्षों से विधायक हैं और इस क्षेत्र में ठाकुर साहब का बड़ा मान भी है। बच्चा बच्चा उनकी प्रशंसा के गीत गाता है कि कैसे उन्होंने दलितों और गरीबों का भला किया है।
सरकार सरकार गजब हो गया सरकार।
क्यों मातम की शहनाई बजा रहा पंडित? क्या हो गया?
सरकार एक बहुत बुरी खबर है सरकार, इस बार आपको एम एल ए का Ticket नहीं मिलेगा।
चुप रे पंडित के बच्चे, होश में तो है? क्या बकवास कर रहा है तू?
ठाकुर साहब सच कह रहा हूँ, सुना है कि इस बार हमारे क्षेत्र के एम एल ए की सीट आरक्षित हो गई है।
क्या बकते हो?
सामान्य वर्ग का कोई भी इस चुनाव में खड़ा नहीं हो सकता है। मालिक सच बोल रहा हूँ। और पता है हमारी पार्टी इस बार चुनाव में किसे खड़ा कर रही है?
किसे किसे खड़ा कर रही है?
बिरजू को।
बिरजू को? वो बिरजू जो कल तक हमारे तलवे चाटता था, अब हम पर राज करेगा?
हुकुम।
हम्म,
हुकुम, बिरजू आया है, उसे एम एल ए का Ticket मिला है, वो आपसे मिलना चाहता है।
क्या बिरजू आया है? ठीक है, आने दो उसे अंदर।
हुकुम।
ठाकुर साहब।
अरे बिरजू आओ, बिरजू आओ।
राम राम ठाकुर साहब, राम राम। ठाकुर साहब, आपकी कृपा से इस बार एम एल ए के चुनाव में मुझे Ticket मिला है। अब मुझे आपके आशीर्वाद की जरूरत है ठाकुर साहब।
हाँ हाँ क्यों नहीं, अब ये इसलिए तो बचे हैं।
हम्म, हाँ हाँ बिरजू, हमारा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। हर बार तुमने हमारे लिए मेहनत की है, इस बार हम तुम्हारी मदद करेंगे। बधाई हो बिरजू, बधाई हो।
लीजिए हजूर, लीजिए हुजूर, मुंह मिठाई कीजिए।
ये लो, तुम भी करो मुंह मीठा।
अरे वाह जजमान, लड्डू।
हमें बिरजू से कुछ जरूरी बात करनी है। आप लोग बाहर लॉबी में हमारा इंतजार करें।
ठीक है ठाकुर साहब।
आओ बिरजू, बैठो। अरे अरे, ये क्या बिरजू, ये तुम्हारी जगह नहीं है। तुम्हारी जगह यहाँ है बिरजू, यहाँ बैठो।
कहिए ठाकुर साहब, क्या कहना है?
अब तुमसे क्या छुपाऊं बिरजू, जब खबर मिली कि हमारे क्षेत्र की एम एल ए की सीट आरक्षित हो गई है तो दिल टूट गया, बल्कि मेरा तो दिमाग खराब हो गया। और फिर जब खबर मिली कि पार्टी ने तुम्हें Ticket दिया है तो दिल बाग बाग हो गया। लगा जैसे एम एल ए की सीट घर में ही रह गई है।
ये तो आपका बड़प्पन है ठाकुर साहब, ये तो आपका बड़प्पन है।
देखो बिरजू, तुम तो जानते ही हो कि इस क्षेत्र में हमारी कितनी चलती है। यही नहीं, देश विदेश तक हमारी जान पहचान है। इतने सालों से मैं ही इस क्षेत्र का एम एल ए रहा हूं और असली राजनेता वही होता है जिसे राजनीति का पूरा अनुभव हो।
तभी तो ठाकुर साहब मुझे आपके आशीर्वाद की जरूरत है।
इसीलिए तो अकेले में बात कर रहा हूं, ताकि हम दोनों का फायदा हो।
हम दोनों का फायदा? वो कैसे?
देख बिरजू, एक कामयाब नेता वही होता है जो जनता को हमेशा अपने वश में रखे, और वो तभी राज कर सकता है जब जनता उसके इशारों पर चले।
आप ठीक कहते हो ठाकुर साहब, मैं अपने सारे वादे पूरे करूंगा। देखना, मैं हमारे क्षेत्र की तरक्की के लिए तन मन लगा दूंगा।
तुम समझे नहीं बिरजू। देखो, राजनेता के दो रूप होते हैं, एक स्वयं के लिए और एक जनता के लिए। इसलिए वादे तो हजार करो, लेकिन उनमें से पूरे एक आध ही करो, ताकि जनता का साथ भी मिले और हाथ में दाम भी आए।
हम्म, तो क्या करना होगा मुझे, अब आप ही बताइए।
देखो बिरजू, साफ साफ शब्दों में बता देता हूं, तुम चुनाव में खड़े तो हो रहे हो पर इसका कार्यभार नहीं संभाल पाओगे। अच्छा होगा कि चुनाव को जीतने के बाद कुछ इस तरह से काम करो कि हम दोनों का फायदा हो।
जी, मैं कुछ समझा नहीं।
मतलब ये कि कलम तुम्हारी होगी मगर चलेगी हमारे इशारों पर। तुम एम एल ए तो रहोगे मगर करोगे वही जो हम चाहेंगे। इससे हम दोनों का फायदा होगा बिरजू।
ओहो, तो मतलब आप चाहते हैं कि जो भी काम हो वो आपके इशारों पर करूं?
हाँ बिल्कुल ठीक। और इसके बदले मैं चुनाव में हर तरह से तुम्हारी मदद करूंगा। वादा है मेरा, पैसा पानी की तरह बहा दूंगा। मेरे पास पैसा है, ताकत है और ऊपर तक पहुंच है। और तुम्हारे पास चुनाव जीतने के बाद वो एम एल ए की कुर्सी होगी जिस पर बैठकर हम दोनों फायदा उठा सकते हैं।
माफ कीजिए ठाकुर साहब, ऐसा नहीं हो सकता। आज तक मुझे आपकी असलियत का अंदाजा भी नहीं था, पर आज पता चल गया। जो आप अब तक करता है वो सिर्फ एक ढोंग था। मगर मैं आपके जैसे नहीं हूं। मैं गरीब जरूर हूं, पर अपना जमीर नहीं बेच सकता। मैं अपनी जनता के साथ कोई गलत काम नहीं करूंगा और ना ही किसी को करने दूंगा।
बिरजू, तू अच्छी तरह जानता है हमारे बिना तेरी कोई औकात नहीं है। अगर हम चाहें तो तेरा चुनाव जीतना तो दूर, इस गांव में रहना भी छुड़वा सकते हैं।
ठाकुर साहब, आपको जो करना है वो कर लीजिएगा। मैं अपने देश और अपनी जिम्मेदारी के साथ कभी गद्दारी नहीं करूंगा।
बिरजू, तेरी ये मजाल कि तू हमारी बात को ठुकराए।
चिल्लाइए मत ठाकुर साहब, शेर पिंजरे में भी हो तो भी शेर ही रहता है। चलता हूं, राम राम।
क्या हुआ ठाकुर साहब, मामला सेट हुआ कि नहीं? बड़े गुस्से में गया है बिरजू।
लगता है ठाकुर साहब की व, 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 वाट लगा गया बिरजू, जब तो मुंह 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 लटक गया इनका लालटेन की तरह। आ,
हरामखोर, मेरी खाते और मेरी उड़ाते हो।
इसे छोड़िए मालिक, लगता है बिरजू को आपकी बात पसंद नहीं आई। अब क्या करोगे मालिक?
जल्दी से किसी ऐसे आदमी का इंतजाम करो जिसे हम बिरजू के खिलाफ खड़ा कर सकें।
ठीक है मालिक, अपना चंदन है ना, उसे बुलवाता हूँ।
ठीक है।
चलो।
Prem Bachan है ऐसी बोली, जैसे हो कोई मीठी गोली।
ठाकुर साहब से दुश्मनी तो हो गई है, पर इसका अंजाम कुछ भी हो सकता है। ठाकुर साहब हमें जीने नहीं देंगे।
हे भगवान, अब क्या होगा?
अगर आप जी एस टी सहित टेलीडॉट ई आर पी नाइन सीखकर एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, एक डिसेंट जॉब और हैंडसम सैलरी पाना चाहते हैं, या सरकारी नौकरियों के लिए जरूरी R S C I T course करना चाहते हैं, तो आज ही ज्वाइन कीजिए Tally Academy, Civil Lines, Jaipur.
राजलक्ष्मी एंटरप्राइजेज में फर्नीचर संबंधी सारे कार्य होते हैं, चाहे वो लकड़ी का हो, चाहे एल्यूमिनियम हो, चाहे प्लास्टिक का हो, चाहे स्टील का हो। हमारा पता है Rajlakshmi enterprises, Pari girls college के पास, opposite Jain finance, Sikar house कपड़ा मार्केट के सामने, झोटवाड़ा रोड, जयपुर।
नए पुराने कंप्यूटर, लैपटॉप और कंप्यूटर पार्ट्स खरीदने के लिए कार्ट्रिज रिफिलिंग, सी सी टी वी कैमरे लगवाने और ए एम सी की सुविधा के लिए संपर्क करें Lakshya computers, main bus stand, Kala Dera, जिला Jaipur. Mobile number nine nine eight double two eight nine one six five.
अगर आप भी मेरी तरह एक्टिंग, फिल्म मेकिंग और एडिटिंग सीखना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन करिए TAABAR, यानी television academy of acting by actors of Rajasthan.
भूमि पूजन, गृह प्रवेश, वर वधु कुंडली मिलान एवं विवाह आदि मांगलिक कार्यों हेतु पंडितगणों की सेवाएं प्राप्त करने तथा मुहूर्त जानने, जनपत्रिका बनवाने एवं फलादेश हेतु संपर्क करें Pandit computers, Jhotwara road, Jaipur. Mobile nine three one four five zero one seven double two. अगर आप जी एस टी सहित Tally dot E R P nine सीखकर एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं और सरकारी नौकरियों के लिए जरूरी R S C I T course करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन कीजिए कमांड्स, चांदी की टकसाल, Jaipur. Mobile number nine eight two eight five six one seven zero six.
Prem Bachan है ऐसी बोली, जैसे हो कोई मीठी गोली।
आ गए प्रेम के बापू?
हाँ लाजो, आ गया।
आइए। बधाई हो प्रेम के बापू, आपको Ticket मिल गया।
हाँ लाजो, Ticket तो मिल गया, पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि चुनाव जीतूंगा कैसे। चुनाव में तो बहुत खर्चा होगा।
अरे तो ठाकुर साहब कब काम आएंगे? आपने भी तो हमेशा से उनका साथ दिया है, तो क्या वो आपकी मदद नहीं करेंगे?
गया था, सबसे पहले ठाकुर साहब से ही मिलने गया था।
तो क्या हुआ, वो हमारी मदद करेंगे ना?
नहीं लाजवंती, अब ठाकुर साहब हमारे लिए कभी कुछ नहीं करेंगे।
क्यों, क्या हुआ?
अब जो भी करना होगा हमें ही करना होगा, हर कदम सोच समझकर उठाना होगा, क्योंकि ठाकुर साहब से दुश्मनी तो हो गई है, पर इसका अंजाम कुछ भी हो सकता है। अगर मैं चुनाव हार गया तो ठाकुर साहब हमें जीने नहीं देंगे।
हे भगवान, अब क्या होगा, कैसे होगा सब?
अरे पगली, तू क्यों चिंता करती है? देखना सब अच्छा ही होगा। जब गांव वाले मेरे साथ हैं, तू और तुम्हारा प्यार मेरे साथ है, तो देखना जीत हमारी ही होगी।
अरे प्रेम के बापू, कितने दिन हो गए, प्रेम से बात तो करो कि वो कब आ रहा है।
हाँ। हेलो बेटा प्रेम,
प्रणाम बापू।
खुश रहे बेटा। कैसी चल रही है तेरी पढ़ाई, और तू कैसा है?
बापू पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है और मैं भी ठीक हूँ। माँ और आप कैसे हो?
अरे हम दोनों भी बिल्कुल ठीक हैं। तुझे एक खुशखबरी देनी है, इस बार मैं एम एल ए का चुनाव लड़ रहा हूँ। हमारे क्षेत्र से मुझे टिकट मिली है।
क्या सचमुच? ये तो बहुत अच्छी बात है। देखना बापू, आप जरूर जीतोगे।
हाँ ले, तेरी माँ से बात कर।
बेटा प्रेम, कैसा है रे तू? शहर जाके तू तो अपनी माँ को भूल ही गया है रे।
नहीं माँ, तेरा बेटा प्रेम तुम्हें कैसे भूल सकता है। देखना, तेरे आशीर्वाद से जल्दी मैं डॉक्टरी पास कर लूँगा, फिर अपनी माँ के पास ही रहूँगा हमेशा।
देख जल्दी से आजा, बहुत दिन हो गए तुझसे मिले।
हाँ माँ, बस जल्दी आ रहा हूँ। क्रिसमस की छुट्टी आने वाली है, फिर नया साल आप दोनों के साथ ही मनाऊंगा। ठीक है माँ, मैं बाद में बात करता हूँ, कॉलेज जाने का टाइम हो रहा है। अपना और बापू का ध्यान रखना।
ठीक है बेटा, तू भी अपना ध्यान रखना।
बस अब तो तेरे कलेजे में ठंडक पड़ गई ना अपने बेटे से बात करके।
हाँ जी, पड़ गई ठंडक।
चल अब जल्दी से रोटी परोस दे।
ठीक है, अभी लाती हूँ।
Prem Bachan है ऐसी बोली, जैसे हो कोई मीठी गोली।
हाँ तो पंडित जी, क्या आपने उससे बात की जिसे चुनाव में खड़ा करना है? वो क्या नाम है उसका, चंदन। चंदन आया क्यों नहीं अभी तक?
बस आता ही होगा सरकार।
टेलीसॉफ्टवेयर खरीदने के लिए, टेलीसॉफ्टवेयर से संबंधित किसी भी समस्या के सॉल्यूशन के लिए या टेलीसॉफ्टवेयर सीखने के लिए संपर्क करें गेट इन्फोटेक तथा गेट कंप्यूटर्स, सेवाश्रम चौराहा, उदयपुर, राजस्थान। हमारे यहाँ सरकारी नौकरियों के लिए जरूरी R S C I T course करने तथा डिस्टेंस लर्निंग की भी सुविधा है।
इंडिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक जो जी एस टी से घबरा रहे हैं और दूसरे जो जी एस टी को अपना रहे हैं, क्योंकि उनके बिजनेस चलते हैं जी एस टी रेडी टैली पे। बिलिंग से लेकर फाइलिंग तक टैली है तो तैयार हैं।
उत्तम क्वालिटी और उचित दाम वाले हर प्रकार के इन्वर्टर और बैटरी के लिए संपर्क करें Omkar batteries, road number fourteen, Vishwakarma industrial area, Sikar road, Jaipur. Mobile number seven zero one four five eight five one five one.
Mount Carmel Convent School is under the patronage of Saint Peter's Society, run by the C M C Sisters, running in its twelfth year successfully. And we are proud to have efficient teachers and very active and enthusiastic students.
Kabul chicken sajji, chicken tikka, fish alfaham, kebab, chicken changezi, stew, korma, biryani, kabuli roti और पराठा आदि अफगानी लजीज खाने का लुत्फ उठाने के लिए आइए K C S Ramganj, Jaipur. Mobile seven three four zero four eight four zero four zero.
मेरा नाम गौरव है, मैं फोर जिम का फाउंडर और मेन कोच हूँ। हमारा जिम कोई भी ज्वाइन कर सकता है, चाहे स्पोर्ट्समैन हो, चाहे एथलीट बनना चाहता हो, चाहे एक्टर बनना चाहता हो, मॉडलिंग की प्रिपरेशन करना चाहता हो या नॉर्मल अपनी फिटनेस के लिए एक्सरसाइज करना चाहता हो। आज ही ज्वाइन कीजिए हमारा gym four J gymnasium. Address है A eight S S B Nagar, Iris circle, Sodala, Jaipur, Rajasthan.
Prem Bachan है ऐसी बोली, जैसे हो कोई मीठी गोली।
हाँ तो पंडित जी, क्या आपने उससे बात की जिसे चुनाव में खड़ा करना है? वो क्या नाम है उसका, चंदन। चंदन आया क्यों नहीं अभी तक?
बस आता ही होगा सरकार।
मालिक चाय पी लो, ठंडी हो गई तो लस्सी हो जाएगी।
मुनीम जी लो, भीमा को भी फोन करके बुलाओ, अब हमें उसकी जरूरत पड़ेगी।
हेलो, मैं गई घसीटा बोल रहा हूँ। ठाकुर साहब ने बुलाया है, आ जाओ।
क्यों, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना?
वो बात यह है कि
अरे मुनीम जी, इतनी देर में तो जाकर ही बुला लाते। पंडित जी आप बात करो।
अरे आप यहाँ हैं, अच्छा हुआ आप घर में ही मिल गए। ये लीजिए देवी माँ का प्रसाद। पता है दो दिन बाद सपना बेटी की छुट्टियाँ शुरू हो रही है, सपना घर आ रही है।
क्या? ये तो बहुत अच्छी बात है, हम माता जी को भेज देंगे, वो ले आएगा हमारी लाडो को।
और हाँ देखिए, जब तक सपना बेटी हमारे साथ रहे आप बाहर के कामों को रोक ही देना, कहीं ऐसा ना हो कि सपना के लिए आपके पास वक्त ही ना हो।
हाँ हाँ ठीक है, हम इस बार सपना बेटी और आपके साथ ही वक्त बिताएंगे।
हुकुम। ठाकुर साहब, आपने मुझे याद किया, कहिए क्या काम है?